हो फ्रेंड्स बल्कम बेक टो मैं चैनल नितके 50th स्मॉल वर्ल आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी चीजी गर्लिक परेत की रेसिपी बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही मज़े दार इस रेसिपी को बच्छे से लेके बढ़े सब को पसंद करते हैं त टेबल स्पून बटर, वान ती स्पून गर्ली, कटा हुआ हडा धनिया, चिली फ्लेक्स, इटालियन मिक्स हर्ब, ठोरी सी ब्लेक पेपर पाउडर और इन सब को अभी में मिक्स करूंगी, इसके लिए बटर हम लोगों को हमीशा रूम केंपरेचर के ही लेनी चाहिए, ये अ आप लोग अपने मन पसंद की ले सकते हैं, अब इसके उपर डूसरा वाला ब्रेट रखके, एक पैन को गड़म करके, जिसमें हम लोगों ने बटर लगाया था, वो वाला पोर्शन नीचे की साइड में करके, मीडियम आच में इसको पकने दूंगी, और उपर की ब्रेट क जो हम लोगों ने रेदी किया था, वो लगा लोगी, अलग पलब के इनको पकने देंगे, और धकन लगा के मीडियम आच में दो मिनित के लिए रख देंगे, धकन उठा के देख लिया है, ये देखे हमारी चीजी गर्लिक प्रेट एक दब रेडी, तो फ्रेंस यही है मेरा चीजी गर्लिक रेट की रेजिपी, जिसको मैंने सर्फ किया है, सेजवन सॉस और मेयो के साथ, खाने में बहुत ही तेस्टी है, और आप लोगों ने देखा ही कि मैंने कितनी आसानी से इसको बना दिया, टी टाम स्नेक्स, पार्टी स्टार्टर या फिर टिफिन में भी इस